क्लिक करो Subscribe बटन पे और प्रेस करो इस बेल आइकन पे ताकि आप देख सको वीडियो सबसे पहले।
Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप अपने एप्लीकेशन के अंदर ईमेल वेरिफिकेशन कैसे लगा सकते हो। जैसे कि ये वीडियो डेवलपर 2.0 ने ऑलरेडी बनाया हुआ है ईमेल वेरिफिकेशन का प्रोसेस। तो इस वीडियो में मैं आपको जो कि रजिस्टर का पेज बनाऊंगा, इसके अंदर ईमेल वेरिफिकेशन होगा, इसके बाद में हमारा सक्सेसफुली रजिस्टर होगा, वो मैं आपको बताने वाला हूँ, जो कि आप अपने एप्लीकेशन में क्रिएट कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको डेमो दिखा देता हूँ ये किस तरह वर्क करेगा। तो जैसे आप देख सकते हो मेरा मोबाइल स्क्रीन और मेरा ईमेल ओपन है। तो इधर आप देख सकते हो ये एक एप्लीकेशन है, ये एप्लीकेशन के अंदर ही मैंने ईमेल वेरिफिकेशन अभी लगाया। तो इसके अंदर मैं आपको टेस्ट करके बता देता हूँ ये वर्क कैसे करेगा। तो आप देख सकते हो जो कि एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। तो ये रजिस्टर का पेज होता है जो कि नॉर्मली सभी लोग क्रिएट करते हैं, पर काफ़ी लोग अपना ईमेल वेरिफिकेशन या मोबाइल ओटीपी सिस्टम नहीं लगाते, डायरेक्ट यूज़र रजिस्टर कर लेता है। तो इसके अंदर आपको सबसे पहले जैसे कि ये नॉर्मल सी डिटेल है ये मैं फिल कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हो सबसे पहले मैंने नाम एंटर कर दिया, बाद में मेरा ईमेल एड्रेस भी ये देख सकते हो, ये मैंने ईमेल एड्रेस भी एंटर कर चुका हूँ। और उसके बाद में मोबाइल नंबर और पासवर्ड और ये रेफर कोड जो कि नॉर्मल पूछा जाता है। तो उसके बाद में मैं रजिस्टर पे क्लिक करता हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे मैंने रजिस्टर पे क्लिक किया तो लोडिंग प्लीज़ वेट करके आ रहा है। और उसके बाद में आप देख सकते हो एंटर ओटीपी। तो यहाँ आपको अपने ईमेल का जो ओटीपी है वो आपको एंटर करना रहेगा। तो ये मैंने एक नॉर्मल तरीके से बनाया हुआ है आपको एक्सप्लेन करने के लिए। इसके ऊपर आप और भी लिख सकते हो ईमेल ओटीपी, ईमेल वेरिफिकेशन, ऐसा करके जो चाहे वो लिख सकते हो। तो जैसे आप देख सकते हो मेरा कंप्यूटर स्क्रीन भी आपको दिख रहा है। तो इसके अंदर एक ईमेल आ गया। तो आप देख सकते हो ये जो कि एक वेबसाइट के थ्रू ईमेल वेरिफिकेशन हो रहा है, उसके होस्टिंग के अंदर एक कोड डाला हुआ है पीएचपी का, वो कोड रन होता है, उसके बाद में हमें एक ओटीपी आता है। तो आप देख सकते हो इधर मुझे ओटीपी आ गई है और इधर आप देख सकते हो एंटर ओटीपी पूछने को कह रहा है। तो इधर मैं ये ईमेल को ओपन करता हूँ तो आप देख सकते हो ये मेरा ओटीपी इधर दिख रहा है। तो इधर मैं रॉन्ग ओटीपी फिल करता हूँ। जैसे आप देख सकते हो मैंने ये रैंडमली रॉन्ग ओटीपी फिल किया। तो उसके बाद में फिर मैं सबमिट पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे मैं सबमिट पे क्लिक करूँ तो ओटीपी इज इनकरेक्ट ये दिखाएगा। तो इधर आप देख सकते हो अब मैं सही ओटीपी फिल करता हूँ। तो जैसे मैं सही ओटीपी फिल करूँगा तो इसके बाद में हमारा रजिस्टर सक्सेसफुल हो जाएगा। तो जैसे आप देख सकते हो मेरा ये ओटीपी है नाइन फोर टू फोर सिक्स। तो ये मैंने सही ओटीपी फिल की। उसके बाद में फिर मैं सबमिट पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे मैंने सबमिट पे क्लिक किया तो आप देख सकते हो रजिस्टर सक्सेसफुली। तो इसमें आप नोटिफायर भी इधर जैसे रजिस्टर सक्सेसफुली लिखा हुआ तो इधर आप ऐसा लगा सकते हो वेरिफिकेशन कंप्लीट या फिर ओटीपी इज वेरीफाइड, ऐसा करके भी आप लगा सकते हो। तो ये प्रोसेस आपको अपने एप्लीकेशन में कैसे क्रिएट करना वो मैं आपको इस वीडियो में पूरा बताने वाला हूँ। बहुत ही सिंपल है। इसकी एआई फाइल भी दूंगा और उसके साथ में पीएचपी का जो कोड है वो भी मैं जो कि डेवलपर 2.0 ने प्रोवाइड किया हुआ और वो भी बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन डेवलपमेंट के रिलेटेड वीडियो बनाते रहते हैं। तो हम चल जाते हैं डायरेक्ट मैक्रोइड की वेबसाइट पर और ये कैसे क्रिएट करना वो मैं आपको बता देता हूँ। तो kodular की वेबसाइट पे जाने के पहले मैं आपको बताया तो आपने अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो इधर रेड कलर का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके Subscribe कर दीजिए। मैं बहुत सारे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आता हूँ तो जिससे आप अपना एप्लीकेशन और भी बेहतर और अच्छा बना पाए। तो आप देख सकते हो मैंने काफ़ी सारे kodular, मैक्रोइड, थुमकेबल पे एप्लीकेशन कैसे डेवलप करने, वो प्रोफेशनल एप्लीकेशन कैसे डेवलप करने, इसके रिगार्डिंग काफ़ी सारे वीडियो बनाए हुए हैं। तो ये सब वीडियो आप देख सकते हो। नीचे बेल आइकन है उस पर भी क्लिक कर दे तो जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो मैं आ जाता है डायरेक्ट kodular की वेबसाइट पर। तो आप देख सकते हो ये प्रोजेक्ट मैंने ऑलरेडी ओपन करके रखा हुआ है।
तो ये बहुत ही सिंपल, इसके अंदर क्या सेटअप करना है मैं आपको ये जो कि कोड इसका समझा देता हूँ, ब्लॉक पार्ट इसका समझा देता हूँ। तो जैसे आप देख सकते हो मेरा मोबाइल स्क्रीन पे आपने रजिस्टर का स्क्रीन देखा था, तो ये रजिस्टर का जो कि मैंने पेज ओपन कर लिया। तो इसके अंदर आप जैसा चाहो वैसा डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हो। इसके अंदर आप मोबाइल नंबर लेना चाहते हो, यूज़र से यूज़र नेम, ईमेल एड्रेस, उसका कुछ भी चीज़ एड्रेस वगैरह लेना चाहते हो वो चीज़ आप इधर टेक्स्ट बॉक्स लगा देना है, जिस तरह डिज़ाइन करना है वो आपको इधर डिज़ाइन कर देना है। तो ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस था। तो इसके अंदर एक मैंने चेंजेस किया जो आप देख सकते हो, ये टेक्स्ट बॉक्स आपको दिख रहा है, बटन दिख रहा है, ये एक लेआउट के अंदर है। ये इधर मैं आपको दिखा देता हूँ, इस लेआउट के अंदर ये सब है, तो इसे मैं इनविजिबल कर देता हूँ तो ये सब गायब हो जाएंगे। और इधर मैंने एक और लेआउट लिया हुआ है, वो जो कि ओ टी पी एंटर वाला लेआउट लिया हुआ है। तो जैसे आपने मेरे मोबाइल स्क्रीन पे देखा था, जैसे ही हम रजिस्टर के बटन पे क्लिक करते हैं तो मैं दोनों को विजिबल करता हूँ, तो आप देख सकते हो ये दोनों विजिबल हो गया। इन दोनों को मैं स्क्रॉल करता हूँ, जो कि स्क्रॉल मोड ऑन कर देता हूँ, तो आप देख सकते हो स्क्रॉल मोड ऑन हो गया। तो जैसे हम इस रजिस्टर के बटन पे क्लिक करते थे तो ये वाला लेआउट इनविजिबल हो जाता था और ये वाला लेआउट विजिबल हो जाता था। तो ये हम एक ही स्क्रीन पे ये मैं प्रोसेस करूंगा, ये एक ही स्क्रीन पे हमें मतलब दूसरे स्क्रीन पे वैल्यू पास नहीं करना पड़ेगा, ओटीपी बताना नहीं पड़ेगा कि ये ओटीपी चेक करना है कि ये ओटीपी ये सेम है कि नहीं। तो वो क्या है वो आपको ब्लॉक पार्ट में समझ में आ जाएगा। तो आपको इस तरह डिज़ाइन कर लेना है, एक लेआउट रखना है जिसके अंदर आपको सारे रजिस्टर जो आप यूज़र से डेटा ले रहे हो वो रखना है, विजिबल रखना है, वो वो यूज़र को दिखना चाहिए। और ये जो दूसरा वाला लेआउट है उसको आपको डिज़ाइन कर देना है, डिज़ाइन करने के बाद में इसको इनविजिबल कर देना है। तो आप देख सकते हो ये लेआउट मैंने लिया हुआ वर्टिकल लेआउट, उसके अंदर मैंने टेक्स्ट बॉक्स लगाया, एक बटन लगाया है। तो इसे मैं इनविजिबल कर देता हूँ, इसे हम विजिबल जो कि ब्लॉक पार्ट से करेंगे जब user email address successfully fill कर देगा। तो ये तो आपको डिज़ाइन समझ में आ गया रहेगा, बहुत ही सिंपल है, ये आपको डिज़ाइन कर लेना है। अब डिज़ाइन करने के बाद में फिर मैं आपको बता देता हूँ, आपको ब्लॉक पार्ट में लेके आ जाता हूँ। तो, तो ये ब्लॉक पार्ट बहुत ही सिंपल है। ब्लॉक पार्ट के पहले मैं आपको बताया तो आपको एक फ्री का होस्टिंग चाहिए रहेगा जिसके अंदर हम पीएचपी का कोड डालेंगे और इसको रन करने के थ्रू ही हमारे ईमेल पे जो कि वेरिफिकेशन कोड जाएगा। तो इसके लिए आपको गूगल पे सर्च करना है जीरो जीरो वेब होस्ट। तो आप देख सकते हो जीरो जीरो वेब होस्ट करके आपको सर्च करना है। इसके बाद में फिर आप देख सकते हो ये वेब होस्ट की वेबसाइट है, ऊपर आपको दिख रही है in dot zero zero web host dot com. तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इधर आपको रजिस्टर कर लेना है और आपने ऑलरेडी रजिस्टर किया तो आपको साइन अप जो कि लॉगिन कर लेना है। तो मैं आपको इधर लॉगिन नहीं रजिस्टर करके ही बताता हूँ, जिससे आपको बहुत ही सिंपल तरीके से समझ में आ जाए, कोई भी डिफिकल्टी ना हो। तो इधर आप देख सकते हो लॉगिन विद फेसबुक, गूगल या फिर इधर डिटेल फिल करके कर सकते हो। तो मैं लॉग इन विद गूगल करूंगा और इधर आप आपको अपना ईमेल एड्रेस सेलेक्ट करना है, किसके थ्रू आप लॉगिन करना चाहते हो, कोई भी ईमेल एड्रेस के थ्रू आप लॉगिन कर सकते हो। तो ये जो कि आप देख सकते हो ये मेरा रजिस्टर भी हो गया और लॉगिन भी हो गया। इसमें प्रोसेस बहुत ही कम रहता है, हम लॉगिन विद गूगल करते हैं, हमें डेटा वगैरह कुछ भी फिल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो हमारे ईमेल्स के डेटा सारे ये एक्सेस कर लेते हैं, जिनको जो कि इनको सारे इन्फॉर्मेशन हमारे मिल जाते हैं। तो आप देख सकते हो ये आपको मेरा ईमेल सेलेक्ट करने के बाद में इधर आप देख सकते हो स्किप, स्किप पे क्लिक करना है, सब पे स्किप पे क्लिक करना है। तो इसके बाद आप देख सकते हो आपको इस तरह का देखने को मिलेगा। इसके बाद में फिर आप देख सकते हो इधर माय साइट पे क्लिक करोगे तो इधर आप देख सकते हो इधर आपको एक भी साइट नहीं दिखेगा। तो इधर आपको प्लस के बटन पे क्लिक करता हूँ, प्लस के बटन पे क्लिक करने के बाद इधर वेबसाइट नाम पूछा गया है। तो इधर मैं जैसे कि ईमेल करके मैं डाल देता हूँ, ईमेल करके मैंने ये डाल दिया, ईमेल्स ऐसे करके मैं डाल देता हूँ और ये मैं क्रिएट कर देता हूँ। तो और ये आपको पासवर्ड देखने को मिलेगा, तो इसे आप सेव कर लीजिए।
और ये मैं क्रिएट कर लेता हूँ तो ये देख सकते हो जो सक्सेसफुली हमारा एक free of cost website create करके दे देगी। इसके अंदर आपको अपना विक्स का या फिर अपने कोई भी फाइल अपलोड कर सकते हो, पर वो सब नहीं करना हमें, जो कि ईमेल वेरिफिकेशन के लिए ये प्रोसेस कर रहे हैं। तो इधर आप देख सकते हो आपकी वेबसाइट तैयार हो चुकी है। आपको चेक करना है कि कौन सी वेबसाइट तैयार हुई, तो इधर माय वेबसाइट पे वापस से क्लिक करना है। तो इधर आप देख सकते हो ईमेल्स नाम से मैंने ये क्रिएट किया हुआ। इधर आप देख सकते हो emails dot zero zero web host dot com. तो आपको डायरेक्ट डॉट कॉम कोई भी नहीं प्रोवाइड करेगा, जिनका आप भी वेब होस्टिंग आप फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ कर रहे हो इनका बीच में नाम आ जाएगा। जैसे आप ब्लॉग स्पॉट यूज़ करते हो गूगल का तो ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम आ जाता है। आप इन्फिनिटी फ्री होस्टिंग यूज़ करते हो तो बीच में इन्फिनिटी नाम आ जाता है। तो इस तरह ये नाम आ गया। तो इसके बाद मैं मैनेज वेबसाइट पर क्लिक करता हूँ। जैसे मैनेज वेबसाइट पे क्लिक करोगे तो इधर आपको ये सब देखने को मिलेगा। इधर टूल्स पे आना है, इधर फाइल मैनेजर पे क्लिक करना है, इसके बाद अपलोड फाइल पे क्लिक करना है। तो इधर आपको पीएचपी की एक फ़ाइल अपलोड करनी है। अब ये फाइल कौन सी वो मैं आपको बता देता हूँ, इसके अंदर कोड क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यदि आप उसको आप टाइप करके भी इधर डाल सकते हो और मैं आपको डिस्क्रिप्शन में वो फाइल मिल जाएगी, उसे आप डायरेक्ट भी अपलोड कर सकते हो। तो मैं इधर आपको दोनों तरीके से करके बता देता हूँ किस तरह आपको डायरेक्ट इधर एडिट करना है, इधर फाइल डालना है, वो कैसे होएगा। तो इधर आप देख सकते हो, इधर आपको एक भी फाइल नहीं दिखी। इधर देख सकते हो न्यू फाइल का ऑप्शन है, न्यू फोल्डर का ऑप्शन है और इधर अपलोड फाइल का ऑप्शन है। तो इधर मैं आपको न्यू फाइल ही क्रिएट करके दिखा देता हूँ। न्यू फाइल, उसके बाद फाइल का नाम लिखना है। तो इधर आपको कोई भी फाइल नाम लिखिए, लास्ट में डॉट पी एच पी लगाइए। तो बाद में मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे email dot P H P ये मैंने क्रिएट कर ली, जो कि हमारे फाइल का नाम। लास्ट में आपको डॉट पी एच पी लगाना है। अब ये डॉट पी एच पी क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर जो भी हम कोड लिखने वाले वो सारे पी एच पी के में रहेंगे, तो आपको ये डॉट पी एच पी लगा देना है। उसके बाद में लेफ्ट क्लिक करना है, उसको एडिट पे क्लिक कर देना है। तो इसका कोड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो डेवलपर 2.0 ने उन्होंने भी दिया हुआ, इनका ही सेम कोड हम यूज़ करेंगे। तो आप देख सकते हो इस तरह ओपन हो जाएगा। तो इधर आपको अपना कोड टाइप करना है। अब ये कोड क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूँ और ये कोड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो इधर आप देख सकते हो, इधर आपको देखने को मिलेगा, ये देख सकते हो ये है हमारा कोड। ये मैं कॉपी करता हूँ, ये कॉपी करके इधर मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो इस तरह आपको ये कोड पेस्ट कर देना है और इसके अंदर जो कि देख सकते हो काफ़ी स्पेस है, जिससे आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आए। तो मैं थोड़ी स्पेस कम कर देता हूँ, इधर मैं इसे, तो आप देख सकते हो ये स्पेस मैंने कम कर दिया। अब इसका मतलब क्या होता है, ये कोड का मतलब क्या होता है, तो ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कोड लिखा गया जिसके थ्रू हमारा ईमेल सेंड होएगा। तो आपको थोड़ी भी प्रोग्रामिंग नॉलेज का आपको पता है प्रोग्रामिंग नॉलेज के बारे में, तो आप ये इसी तरीके से कोड समझ जाओगे। तो इधर आप देख सकते हो dollar to dollar O T P नाम से ये वेरिएबल डिक्लेयर किया हुआ है, उस वेरिएबल के थ्रू हमारा ईमेल सेंड होएगा। तो सबसे पहला इसको आपको टेस्ट करना है कि आपका ईमेल सक्सेसफुली सेंड हो रहा है कि नहीं एप्लीकेशन के अंदर लगाने के पहले। तो वो टेस्ट कैसे करना है वो बहुत ही सिंपल है। इधर आपको ये कोड देखने को मिलेगा, इस कोड के अंदर आपको इधर देख सकते हो जैसे डॉलर पोस्ट ये लिखा हुआ है, इसे आपको इधर से हटाना है। इधर से हटाने के बाद में इधर आपको ईमेल एड्रेस डालना है। तो इधर आप देख सकते हो मैं दो कॉमा आपको लगाना है, दो इन्वर्टेड कॉमा लगाना है। बाद में फिर आपको इधर जो कि मैं मेरा ईमेल एड्रेस डालता हूँ, ये मैंने मेरा ईमेल एड्रेस एंटर किया।
ये आप देख सकते हो ये मैंने मेरा ईमेल एड्रेस एंटर कर दिया और इस सेकंड वाली लाइन भी मैं डिलीट कर देता हूँ, जो कि निकाल देता हूँ। और ये कोड आप जैसे मैंने नोटपैड में कॉपी करके रखा हुआ उसी तरह आपको कॉपी करके रखना है। और उसके बाद में इधर आप देख सकते हो ये ओटीपी, ये इधर से भी जो वेरिएबल डिक्लेयर किया हुआ है वो मैं हटा देता हूँ। तो इधर आप ध्यान से देखिए, इधर देख सकते हो ये जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर ये हमारे जो कि टेक्स्ट है जो हमारे प्रिंट होएगे, वैल्यू जो कि प्रिंट होएगी, मतलब हमारे ईमेल में सेंड होएगी। इधर देख सकते हो सब्जेक्ट में रहेगा your O T P, one time O T P password लिख के आएगा, बॉडी के अंदर your one time password लिख के आएगा और हेडर के अंदर जो कि no reply developer dot com लिखा हुआ है। तो इधर आप चाहो तो जो चाहो वो कर सकते हो। तो इधर जैसे फॉर एग्जांपल मैं एम एस कोड कर देता हूँ, ये मैंने एम एस कोड कर दिया। तो इधर आपको जब जब किसी को भी ईमेल रिसीव होएगा तो वहाँ no reply at the rate M S code, तो वो यूज़र इस मेल पे वापस रिप्लाई ना करे, तो उसे समझ में आ जाएगा।